हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग देखेंगे जो B.A 1st semester के बच्चे होंगे, जिनका आपने लिया होगा political science से, जिन्होंने एमजेसी पेपर या माइनर के रूप में लिया होगा इसको, तो उनके सिलेबस के यूनिट 2 में आप देखिएगा उदारवादी दर्शन के बारे में चर्चा है, जिसको आपको पढ़ना है। तो उसी के बारे में हम लोग आज देखने का प्रयास करेंगे और उसको समझेंगे। तो सबसे पहले इस बात को समझिए कि आखिर हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या इसमें। तो पहले हम लोग देखेंगे इसमें udarvad है क्या, उसको देखेंगे। उसके बाद उसकी परिभाषा को देखेंगे कि आखिर उसकी परिभाषा क्या है, उन चीज़ों को देखेंगे। फिर इसके विकास कैसे कैसे हुए उन चीज़ों को देखेंगे। फिर इसमें हम लोग देखेंगे इसकी विशेषता क्या थी, कि उदय, उदारवादी जो दर्शन है विशेषता इसकी क्या थी, तो उनको देख लेंगे फोर्थ पॉइंट में। और इसकी आलोचना अंतिम में कि आखिर आलोचना इसकी क्यों की जाती है, किस बात पे इसकी आलोचना होती है, अगर कोई करता है तो आखिर क्यों करता है। तो इन चीज़ों को हम लोग देखेंगे और इसी तरह आपको उत्तर भी लिखना है। जब आपसे प्रश्न पूछा जाएगा udarvad है क्या, उदारवादी दृष्टिकोण को जो लिखना है, तो उसमें आपको इसी विचारधारा के साथ और इसी डायग्राम के साथ आपको आगे बढ़ना है। और उसमें आप डायग्राम भी बना सकते हैं, जिस तरह हमने डायग्राम को बनाया था उस तरह आप डायग्राम का भी यूज उसमें कर सकते हैं। तो चलिए उन चीज़ों को समझते हैं। तो देखिए udarvad होता क्या है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति से आपको 100 रुपये चाहिए और उसने आपको 150 रुपया दे दिया, तो आप क्या बोलते हैं कि वो कितना अच्छा व्यक्ति था जिससे हम 100 ही रुपया मांगे और वो 150 दे दिया, यानी वो कितना उदार वाला व्यक्ति है। यानी उसकी चरित्रिक गुण क्या है, उसका चारि-, चारित्रिक गुण ये है कि वो उदार व्यक्ति है, उसको हमने 100 ही रुपया मांगा और उसने 150 रुपया दे दिया। तो यानी उसकी उदारता इस बात से दिखाई देती है कि वो ज़रूरत से ज़्यादा देने में विश्वास करता है, यानी उसको ये बात का पता है कि अगर हम ज़्यादा भी देते हैं तो कोई हर्ज की बात नहीं है, हम दे दिए तो कोई उसको संकोच नहीं है, ये बात आप समझते हैं। तो ये ऐसे विचार वाले व्यक्ति को उदारवादी बोलते हैं, ठीक है। तो अब इसको political science में समझिए। तो पहले तो udarvad आप समझ गए, लेकिन अब political science में क्या होता है बच्चों, udarvad का मतलब होता है कि वैसे दृष्टिकोण जो इस बात की ज़्यादा जोर देता है इस बात पे कि जो समाज में लोग रह रहे हैं ना, उनको ज़्यादा स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। आप जानते हैं हम लोग किसी भी समाज में रह रहे हैं तो हम लोग एक राज्य के अंतर्गत रहते हैं जिसमें कोई संविधान है, कोई कानून है, कोई नियम है, इन तमाम चीज़ों के साथ हम लोग रहते हैं नियम कानून के अंतर्गत। तो ये बोलता है कि देखिए समाज में जो नियम और कानून बनते हैं ना, उसमें सबसे ज़्यादा इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि मनुष्य को सब अधिकार प्राप्त हो, यानी व्यक्ति जो उस समाज में रह रहा है, यानी जो भी लोग उस समाज में रह रहे हैं उनको सारे अधिकार प्राप्त हों, यानी उसके लिए पूरा ये जो नियम कानून बना है वो एकदम आसान हो, उसके हित में हो, यानी जो शासक है, जो राजा है उसके हित में ना हो, यानी उसका कोई अधिकार ना हो उस पर। यानी जो भी चीज़ें हमारे अगल-बगल में हैं, जैसे आर्थिक स्थिति यानी अर्थव्यवस्था जो हमारी है, सामाजिक जो संरचना है या धार्मिक स्थिति है, उन सब पर व्यक्ति का अधिकार हो, यानी जो व्यक्ति हैं, जो लोग हैं समाज में रहने वाले, उनका अधिकार हो और वो स्वतंत्रता से रह सकें। तो ये बात कौन बोलता है? उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग बोलते हैं, और यही है udarvad. ठीक है, अब देखिए इसको मेनली अब हम लोग पढ़ते हुए और इसको समझते चलते हैं। देखिए udarvad जो शब्द है ये अंग्रेज के, अंग्रेजी का liberalism से बना हुआ है। liberalism को ही हिंदी में अंग, मतलब udarvad बोलते हैं। ठीक है, तो इसका अर्थ होता है व्यक्ति की स्वतंत्रता का सिद्धांत, यानी व्यक्ति की स्वतंत्रता का बात जहाँ पे होगा उसी को बोला जाता है udarvad. स्वतंत्रता कैसे? यानी उसको रहने का स्वतंत्रता, खाने पीने का स्वतंत्रता, एक जगह से दूसरे जगह जाने का स्वतंत्रता, ये तमाम चीज़ें जो स्वतंत्रता वाली बातें होती है वो कहाँ होती है? लोकतंत्र में होती है, यानी कि जहाँ पे जनता का शासक हो। अभी जो हमारा देश है वो लोकतांत्रिक देश है, आप जानते हैं डेमोक्रेटिक इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जो कि विश्व की सबसे बड़ी कंट्री है। तो उस लोकतंत्र में हम लोगों को सब अधिकार है, हम लोग कहीं भी जाके रह सकते हैं, कहीं भी पढ़ सकते हैं, कहीं भी घूमने जा सकते हैं, ये तमाम चीज़ें हम लोगों को स्वतंत्रता मिली है ना। तो यही बात उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग बोलते हैं। तो आखिर अब देखते हैं कि उदारवादी दृष्टिकोण होता क्या है। उदारवादी एक ऐसा दर्शन या विचारधारा है जो सत्ता के केंद्रीकरण का प्रतिनिधित्व करने वाली किसी भी व्यवस्था का विरोध तथा व्यक्ति की स्वतंत्रता का जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में समर्थन करती है। यानी उदारवादी दृष्टिकोण ये बात बोलता है कि देखिए जो सत्ता यानी कि जो शासक लोग हैं उसका ये विरोधी है, ये उसका विरोध में बात करता है और उसके हक में बात नहीं करता है। लेकिन वही जो जनता है, जो लोग हैं, हम लोग हैं, हम लोगों के हितों की बात ये करता है। कौन? udarvad. और उसके स्वतंत्रता की बात इसमें की जाती है। ठीक है, इस बात को ध्यान में आपको रखनी है। 19वीं शताब्दी तक आप देखिएगा udarvad और व्यक्तिवाद में कोई अंतर नहीं था तथा व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप न करने के सिद्धांत को ही udarvad कहा जाता है। यानी मान लीजिए हम लोग कोई काम करना चाहते हैं और उस पर हर हमेशा सरकार रोक लगाए, यानी जो राज्य है वो रोक लगाए, तो आपको बताएंगे कि राज्य आखिर क्या होता है, इसके कंसेप्ट आगे पढ़ने हैं, लेकिन जो आपको पढ़ना है उसी चीज़ पे हम आ रहे हैं। तो राज्य सीधा मतलब ये समझिए जो सरकार हम लोगों के ऊपर शासन करती है उसी को राज्य बोला जाता है। उसमें राजा मतलब जो शासक हैं वह भी आते हैं, उसमें अन्य चीज़ें भी, सारी चीज़ें, जुडिशियरी सिस्टम भी, सारी चीज़ें उसमें आ जाती है। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो ये udarvad जो बोलता है कि भाई देखिए जो राज्य हमारे जीवन में यानी व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप करता है वो नहीं करना चाहिए, udarvad का विचार है। लेकिन आज व्यक्ति की जगह समस्त समाज के कल्याण पर जोर देने की बात udarvad में प्रमुख सिद्धांत है। यानी देखिए पहले तो ये बोलता था ना कि व्यक्ति के हर क्षेत्र में यानी व्यक्ति के जीवन पर किसी भी तरह का राज्य का अधिकार नहीं होना चाहिए, लेकिन अब ये बोलता है कि देखिए व्यक्ति के केवल जीवन पर ही नहीं, उसके समस्त क्रियाकलाप जो भी वो काम करता है उस पर कोई भी रोक राक यानी कोई भी उस पर पाबंदी ये राज्य नहीं लगाए। ये बात उदारवादी दृष्टिकोण बोलता है। udarvad एक ऐसा मानसिक दृष्टिकोण है जो मानव के उसके बाद देखिए, जो मानव के विभिन्न बौद्धिक, नैतिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक संबंधों का विश्लेषण एवं एकीकरण करने का प्रयास करता है। यानी कि उदारवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत अंतर्गत जो है मानव के बौद्धिक यानी कि उसके जो दिमाग है यानी जितनी उसकी बौद्धिक क्षमता है उसका, फिर नैतिक यानी उसकी मॉरल स्थिति, उसके बाद उसकी आर्थिक, उसके सामाजिक, उसके धार्मिक और उसके बाद राजनीतिक संबंधों का विश्लेषण एवं एकीकरण यानी उसको एक साथ जोड़ने का प्रयास उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग करते हैं। सामाजिक क्षेत्र में यह धर्मनिरपेक्षता का समर्थन कर करके धार्मिक रूढ़िवादिता से मानवीय स्वतंत्रता की रक्षा करता है। यानी समाज में वो चाहता है कि एक ऐसा समाज का निर्माण हो जिसमें सभी धर्म के लोगों को रहने का अधिकार हो। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ आप जानते हैं कि जिसमें सभी धर्म का एक अधिकार प्राप्त है, यानी कोई भी हिंदू नहीं, कोई मुस्लिम नहीं, कोई सिख नहीं, उसको किसी को भी कोई विशेष अधिकार नहीं है, यानी उसमें कोई भी धर्म के लोग हैं तो उनको समान अधिकार प्राप्त है। आर्थिक क्षेत्र में यह बोलता है कि मुक्त व्यापार का समर्थन करता है, यानी मुक्त व्यापार वो होता है ना जिसमें सभी को अधिकार है, वो अपने चीज़ों को बेच सकता है, खरीद सकता है, ये तमाम चीज़ें, ठीक है, ये उदारवादी दृष्टिकोण वाले बोलते हैं। फिर उसमें देखिए, बुर्जुआ उदारवादी के रूप में यह राज्य की आवश्यक बुराई से बढ़कर व्यक्तिवाद का समर्थन करता है, तो समाजवादियों के रूप में यह उत्पादन और वितरण पर राज्य के नियंत्रण का वकालत करता है। यानी कि देखिए, udarvad जो है एक तरफ तो ये बात का समर्थन करता है कि व्यक्ति को सब स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, और दूसरी तरफ ये भी बात बोलता है कि जो उत्पादन यानी कि आर्थिक जो स्थिति है और उसका जो वितरण होता है, यानी उत्पादन का वितरण जो होता है उस पर किसका अधिकार होना चाहिए, उस पर राज्य का अधिकार होना चाहिए, यानी स्टेट का उस पर अधिकार होना चाहिए। ये बात भी उदारवादी ही दृष्टिकोण बोलता है। यानी दो विपरीत बातें ये बोलता है। एक बोलता है कि देखिए सब स्वतंत्रता किसको देनी चाहिए, व्यक्ति को देनी चाहिए, और दूसरी बातें बोलता है कि इन स्वतंत्रताओं पर यानी आर्थिक स्थिति पर कुछ पाबंदी लगाए कौन, तो राज्य लगाए। तो ये बातें भी ये बोलता है। इस तरह udarvad दो विरोधी प्रवृत्तियों के बीच फंसता हुआ नजर आता है। यानी कि ये जो दो बातें हैं इससे ये लगता है कि ये दोनों इन्हीं दोनों बातों के बीच फंस जा रहा है। यानी कि एक तरफ बोलता है कि राज्य का अधिकार नहीं होना चाहिए और एक तरफ बोलता है कि व्यक्ति स्वतंत्र होना चाहिए। तो ये दोनों ही बीचों के बीच में जो द्वंद्व है ना, यही उदारवादी दृष्टिकोण का सबसे बड़ा घातक है एक तरह से। इसकी आलोचना में इसी चीज़ पे ज़्यादा बातें की जाती हैं कि जहाँ एक तरफ ये बोलता है कि आर्थिक स्थिति पर राज्य का अधिकार हो और वहीं एक तरफ बोलता है कि जो है सभी चीज़ों पर स्वतंत्र रूप से व्यक्ति का अधिकार होना चाहिए। तो ये इसकी एक तरह से द्वंद्व है, यानी कि इसकी एक कमी है, ये बात ध्यान में रखिएगा। उसके बाद राजनीतिक क्षेत्र में भी यह व्यक्ति के अधिक से अधिक छूट देने का पक्षधर है, यानी कि जैसे हम हैं, आप हैं, हम लोगों को राजनीतिक क्षेत्र में भी अधिक छूट मिले इस बात का भी ये जोर देता है, ताकि व्यक्तित्व का संपूर्ण विकास हो सके।
यानी देखिए ये भी बात सही है, जब व्यक्ति को सबसे ज़्यादा छूट मिलेगा तभी तो उसका संपूर्ण विकास होगा। लेकिन कभी-कभी होता क्या है कि देखिए जब छूट ज़्यादा मिल जाएगा व्यक्ति को तो वह कहीं ना कहीं एक तरह से मन मतंगी कार्य करने लगेगा, यानी वो जो मन सो करना प्रारंभ कर देगा, वो किसी कानून और कायदे कानून में रहना नहीं पसंद करेगा। तो इससे क्या होगा, राज्य को क्षति भी होगा, क्योंकि वो हो सकता है किसी भी व्यक्ति को कोई चाहे तब मार दे और उसके ऊपर राज्य कोई एक्शन ही नहीं ले पाए। तो यह भी कहीं ना कहीं इसकी एक कमी है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। यानी सीधा मतलब ये समझिए कि उदारवादी दृष्टिकोण है हर क्षेत्र में व्यक्ति की स्वतंत्रता का बात करता है उदारवादी दृष्टिकोण, तो इसको ध्यान में आप रखिएगा। यानी व्यक्ति को ही स्वतंत्र स्वतंत्रता मिलनी चाहिए सबसे ज़्यादा, इस बात का द्योतक यानी बात करने वाला कोई दृष्टिकोण है तो वो उदारवादी दृष्टिकोण है, इस बात को ध्यान में रखना आप। अब देखिए उदारवादी दृष्टिकोण के बारे में कुछ परिभाषाएँ दी गई हैं, उनको देख लीजिए। क्योंकि देखिए परिभाषाएँ आपको बहुत ज़्यादा याद रहनी नहीं है, दो तीन परिभाषाएँ अगर आप याद रखते हैं तो काफ़ी है, या एक भी रखते हैं तो बहुत है, उसमें कोई आपको हिचकिचाने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि परिभाषाएँ इतनी है ना, कोई भी टॉपिक को पढ़िएगा तो उसमें दस बीस पचास ऐसे परिभाषाएँ मिलेंगी, लेकिन उतनी बातें तो याद होनी नहीं है। तो आप एक दो परिभाषाएँ ज़रूर रखिएगा जिसमें से आपको जो पसंद आए एक दो ज़रूर याद रख लीजिएगा। दो परिभाषाएँ आपके सामने है। देखिए मैक जो गवर्न है, मैक गवर्न के अनुसार राजनीतिक विज्ञान जो है उसके बारे में क्या परिभाषा है, यानी कि उदारवाद के बारे में क्या वो बोलता है। राजनीतिक सिद्धांत के रूप में उदारवाद पृथक पृथक तत्वों का मिश्रण है, उसमें एक लोकतंत्र है तो दूसरा व्यक्तिवाद है। यानी ये बोलते हैं मैक गवर्न जो है वो बोलते हैं कि देखिए राजनीतिक सिद्धांत के रूप में जो है ना उदारवादी दृष्टिकोण, इसमें दो चीज़ें मिल देखने को मिलती है और दोनों ही अलग-अलग है। एक में ये लोकतंत्र की बात करता है, यानी कि व्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करता है, और दूसरी तरफ व्यक्तिवाद को बढ़ावा दे रहा है। व्यक्तिवाद उसको बोलते हैं ना बच्चों जिसमें कि कोई व्यक्ति है, मान लीजिए आप हैं और आपको इतनी स्वतंत्रता दे दी जाए कि आप किसी को भी मार पीट सकते हैं, किसी तरह का भी कार्य कर सकते हैं, किसी के क्षेत्र पर भी अधिकार कर लें, तो क्या होगा, ये आपकी व्यक्तिवाद वाली विचारधारा आ जाती है। यानी आपको केवल आप ही को एक स्वतंत्रता मिला है। और लोकतंत्र उसमें होता है ना जिसमें कि सबों को समान स्वतंत्रता मिले, सबों को सब जगह रहने का अधिकार है, सबों को सब जगह जाने का। व्यक्तिवाद मतलब एक व्यक्ति के लिए और लोकतंत्र मतलब सभी के लिए, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो ये मैक गवर्न का परिभाषा था। उसके बाद देखिए दूसरा परिभाषा है हेराल्ड लास्की के अनुसार उदारवाद कुछ सिद्धांतों का समूह मात्र नहीं बल्कि दिमाग में रहने वाली एक आदत अर्थात चित्र प्रकृति है। इसको देखिए यहाँ से हटा देते हैं। तो देखिए उदारवाद जो है हेराल्ड लास्की बोलते हैं उदारवाद कुछ सिद्धांतों का समूह ही नहीं है बल्कि ये दिमाग में रहने वाला एक आदत अर्थात चित्र प्रकृति भी है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो देखिए udarvad का आखिर विकास कैसे कैसे हुआ, यानी कि इसका डेवलपमेंट धीरे धीरे कैसे हुआ और इससे संबंधित कौन-कौन से पॉलिटिकल थिंकर रहे, उनको एक दो नाम को जान लेंगे तो फिर आपको ये बातें समझ में आ जाएगी। इसके मेन कंसेप्ट को हम पहले ही बता दिए कि आखिर ये किस चीज़ पर बल देता है, तो ये व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देता है, व्यक्ति को सब अधिकार देता है। इन बातों को आप देख लिए, इसके परिभाषा को देख लिए। अब इसके विकास कैसे कैसे हुआ, तो देखिए udarvad का विकास अरस्तु और सुकरात के ही समय यानी उसके ही चिंतन में देखने को मिलता है। सबसे पहले इन यूनानी चिंतकों ने ही स्वतंत्रता और राजनीतिक स्वतंत्रता का विचार प्रतिपादित किया था। इन विचारकों ने देखिएगा राजनीतिक स्वतंत्रता और स्वतंत्रता के बारे में अपने विचार प्रकट किए थे। किसने? अरस्तु और सुकरात ने। तो इससे यही स्पष्ट होता है कि udarvad का विकास वहीं से शुरू हो गया था। फिर देखिए मध्य युग में ईसाइयत के धर्म गुरुओं ने दासता का विरोध एवं धार्मिक स्वतंत्रता का समर्थन करके उदारवादी सिद्धांतों का विकास करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। यानी मध्यकाल में आप देखेंगे धार्मिक गुरु जो होते हैं, यानी चर्च में जो रहते हैं या फिर मंदिरों में जो रहते हैं या फिर जो आप देखिएगा मौलवी मौलाना होते हैं, ये सब, तो उसमें मेनली आपको चर्च वाला ही ध्यान में रखना है मध्यकाल में। तो इन लोगों ने भी धार्मिक स्वतंत्रता का समर्थन करके udarvad के सिद्धांत को विकसित किया। यानी उदारवादी सिद्धांत क्या बोलता है? राजनीतिक क्षेत्र में स्वतंत्रता, धार्मिक क्षेत्र में स्वतंत्रता, सामाजिक क्षेत्र में स्वतंत्रता, आर्थिक क्षेत्र में, सभी क्षेत्र में व्यक्ति को स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। यानी वहाँ उसको अपने अनुसार कार्य करने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, उस पर कोई भी तरह का पाबंदी राज्य के द्वारा नहीं लगाना चाहिए। ये उदारवादी दृष्टिकोण बोलता है। और इस तरह का जो आपको देखने को सबसे पहला साक्ष्य मिलता है कब, तो अरस्तु और सुकरात के चिंतन में, यानी उसकी जो चिंतन यानी फिलॉसफी थी उसमें भी देखने को मिलता है कि व्यक्ति के, वो बोलता है कि स्वतंत्रता और राजनीतिक स्वतंत्रता का बात करता है, यानी व्यक्ति के स्वतंत्रता की बात और राजनीतिक स्वतंत्रता की बात करता है वो। मध्य युग में जो ईसाइयत के लोग थे, यानी धर्म को अपनाने वाले या प्रचार प्रसार करने वाले ईसाई धर्म को, तो वो लोग भी अपने चिंतन में बोलते हैं कि धार्मिक स्वतंत्रता की बात करते हैं। तो इससे क्या लगता है कि व्यक्ति को स्वतंत्रता इन चीज़ों में मिलनी चाहिए। तो ये बात जब ये लोग कर रहे हैं तो इससे यह स्पष्ट हुआ जो उदारवादी दृष्टिकोण है उसका विचार तो यहीं से उभर के आया है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। महत्वपूर्ण योगदान दिया। कुछ विचारकों को का मत है कि udarvad का उदय पहले धार्मिक प्रभुत्व के बाद और बाद में राजनीतिक प्रति प्रति प्राधिकारवाद की शक्ति के विरुद्ध प्रतिक्रिया के रूप में हुई। यानी सीधा मतलब ये है ना कि कुछ विचारकों का ये मानना है ना कि पहले जो इसका जो हुआ है udarvad का जन्म हुआ है वो एक धार्मिक प्रवृत्ति के रूप में हुई, यानी धार्मिक स्वतंत्रता के लिए हुई। फिर बाद में ये राजनीतिक स्वतंत्रता की बात करने लगा और राजनीतिक स्वतंत्रता के रूप में हुआ, जिसने व्यक्तिवादी परंपरा को समाप्त करना चाहा और इस नाते वह यह पहले पुनर्जागरण और धर्म सुधार आंदोलन में प्रकट हुआ, जिनके उद्देश्य मनुष्य की धार्मिक अंधविश्वासों के मतलब बेड़ियों से मुक्त कराना और उसके प्राचीन युग की, यानी सीधा मतलब यही हुआ ना कि जो धर्म में अंधविश्वास थे इन तमाम चीज़ों से इसको मुक्त कराना इसका मुख्य उद्देश्य हो गया। और इसी तरह यानी सीधा आप यही समझिए अरस्तु और जो है हमने बताया कि आपको सुकरात के दर्शन में इसके बारे में चर्चा मिलती है। मध्यकाल में ईसाइयत जो धर्म के लोग थे उन्होंने इसके बारे में स्वतंत्रता की बात की और इसी से फिर बाद में होगा, होगा क्या कि कुछ ऐसे चिंतक हुए जिनके विचारों में भी इसके बारे में यानी उदारवादी दृष्टिकोण देखने को मिलता है। जैसे वाल्टेयर है, लॉक है, रूसो है, कांट है, एडम स्मिथ है, मिल है, जेफरसन है, मॉन्टेस्क्यू है, लास्की है, बार्कर है। ये तमाम विचारकों के भी जो थे उनके भी विचार में उदारवाद की दृष्टिकोण देखने को मिलती है। तो सीधा मतलब ये समझिए जो आपके पास मेन चीज़ें हैं उसमें कुछ नाम को याद रखना, जैसे वाल्टेयर, उसके बाद लॉक, उसके बाद Rousseau, Kant, Adam Smith, Mill, Montesquieu, Laski और बार्कर। ये पाँच छः नाम है जिसमें दो तीन जरूर रखी रखिएगा और उसमें आप बताइएगा ये सभी उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग थे। तो ये चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। उसके बाद देखिए रूसो का एक कथन है, उसमें आप याद रखिएगा, व्यक्ति स्वतंत्र पैदा होता है। आप भी जानते हैं कोई भी व्यक्ति जन्म लेता है तो वो स्वतंत्र रूप से लेता है, लेकिन उसके पैरों में हर जगह बेड़ियाँ होती है, यानी वो हर जगह बेड़ियों से बना होता है। यानी वो स्वतंत्र तो पैदा हुआ है लेकिन जब तक वो जीवित रहेगा बेड़ियों से ही बना हुआ रहता है, यानी वह किसी न किसी तरीके से किसी न किसी शासक के अंतर्गत रहता है। ये रूसो का विचार है। तो ये आपको स्टेटमेंट फॉर्म में पूछ सकता है कि किसका विचार है, तो रूसो का है, इस बात को ध्यान में रखिएगा आप। चलिए आगे और समझते हैं। अब देखते हैं उदारवाद की विशेषता क्या थी। इसका विकास आप समझ गए कि मध्यकाल में कैसे हुआ, तो ईसाइयत जो थे उन्होंने किया, और और एंसेंट इंडिया में कौन किया, मतलब एंसेंट पीरियड में कौन किया, इंडिया हम बोल दिए एंसेंट पीरियड में, तो उसमें आप सुकरात और अरस्तु को ध्यान में रखिएगा, और modern Voltaire, Rousseau, Montesquieu, Kant, ये सब का नाम रख दीजिएगा। तो ये इस तरह से उसका विकास हुआ है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए उदारवाद की प्रमुख विशेषता क्या है। उदारवाद जो है ना, ये सबसे पहली इसकी विशेषता ये है कि ये मानवीय स्वतंत्रता का समर्थक है। यानी ये बोलता है कि देखिए मानव कोई भी हो उसको स्वतंत्र रूप से रहने दीजिए, उसके ऊपर कोई बेड़ी मत लगाइए, उसको रोकिए मत, उसको जो करना है करने दीजिए, उसमें कोई तरह का रोक छेक मत कीजिए, ये इस बात को मानता है। उसके बाद देखिए ये मानवीय विवेक जो होता है ना उसमें आस्था रखता है। यानी मानवीय विवेक क्या होता है जानते हैं कि आप मतलब अपने मन से कुछ चीज़ सोचते हैं। मानवीय विवेक का मतलब होता है ना कि आप भी ठीक रहिए, आपके अड़ोस पड़ोस के लोग भी ठीक रहें, यानी सभी लोग नैतिकता का पालन करें, यानी नैतिक मूल्य उसमें निर्धारित हो, यानी उसमें समाहित हो, यानी सबके लिए अच्छा हो, ऐसा विवेक पर ये बल देता है। उसकी इस, उसके बाद इसकी विशेषता तीसरी है, इतिहास तथा परंपरागत परंपरा का यह विरोधी है। यानी ये इतिहास को नहीं मानना पसंद करता है, यानी कोई भी चीज़ें घटित हो गई तो उसको नहीं मानता है कि मान लीजिए कि कोई राजा था उस समय लोगों को उतनी स्वतंत्रता नहीं थी, या परंपरा में हमारी कुछ परंपराएं हैं उसमें भी लोगों को उतनी स्वतंत्रता नहीं है, तो इस बात को ये मानने से इनकार करता है। ये बोलता है देखिए हम उस चीज़ को नहीं मानते, हम इस बात को मानते कि लोगों को हर जगह धार्मिक हो, आर्थिक हो, राजनीतिक हो, सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, सभी क्षेत्र में समान रूप से स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, ये ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए ये धर्मनिरपेक्षता में विश्वास रखता है, यानी बोलता है कि देखिए कोई भी धर्म सर्वश्रेष्ठ नहीं है, यानी सभी धर्म को एक समान मानता है। ये सभी धर्म के लोगों को अपने अपने अनुसार अपने अपने धर्म को मानने का अधिकार मिलना चाहिए, इस बात पर ये बल देता है। उसके बाद देखिए आर्थिक क्षेत्र में ये बोलता है कि देखिए अहस्तक्षेप की नीति का समर्थक है, यानी ये बोलता है कि आर्थिक क्षेत्र में भी जो है वो व्यक्ति को अधिकार मिलना चाहिए, यानी जो लोग हैं उनको अधिकारी होना चाहिए, ना कि राज्य का। और राज्य इसमें हस्तक्षेप भी नहीं करे। होता है ना कि आप कमाई किए और उसको राज्य ले ले, तो ये बात नहीं बोलता है। ये बोलता है कि देखिए राज आपने कमाई किया वो आपका चीज़ है, उस पर राज्य का कोई अधिकार नहीं होना चाहिए। तो ये भी बात इसी में बोला गया है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए ये लोकतांत्रिक शासन प्रणाली का समर्थन करता है, यानी लोकतांत्रिक शासन क्या होता है, जिसमें जनता का जनता के द्वारा शासक होता है, चुना जाता है। तो लोकतंत्र का अर्थ होता है जनता का जनता के द्वारा शासन। तो उसमें होता है कि हम लोग, जैसे कि हमारा देश सभी लोकतांत्रिक देश है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, वोटिंग करते हैं। वोटिंग के बाद कोई चुन के आता है नेता, वो हमारा मतलब शासक बनता है, और वह हमारा शासक बनता है और वह शासन तंत्र अपने अनुसार चलाता है, यानी जो नियम कानून है उस हिसाब से चलाता है। तो ये इस तरह की व्यवस्था कहाँ होती है, लोकतंत्र में होती है। लोकतंत्र में हम सबको अपने अपने धर्म को मानने का अधिकार है, आप जानते भी होंगे। हम लोग कुछ भी खा पी सकते हैं, जो हम लोगों को पसंद है उसको खा सकते हैं, उसके बाद हम लोग कहीं भी जा सकते हैं। तो ये सब लोकतंत्र की विशेषता है और इसी बात को ये मानता है कौन, तो उदारवादी दृष्टिकोण। इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था का समर्थक है, यानी कि शासन एक ऐसा तरीके से होना चाहिए जिसमें लोकतंत्र की चीज़ें हों। जैसे कि हम लोग कोई शासक को चुनेंगे तो वो लोकतंत्र के हिसाब से, यानी वोटिंग हो, जनता उसमें वोट करे, उसके बाद कोई चुन के आए और वह फिर जनता के हिसाब से, यानी जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए शासन करे। तो ये बातें कौन मानता था, उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग। उसके बाद देखिए राष्ट्रीय आत्मनिर्णय का सिद्धांत का समर्थन करता है। ये बोलता है कि राष्ट्र का जो है ना आत्मनिर्णय, उसका मतलब होता है ना कि राष्ट्र यानी जो यहाँ पे शासन करने वाले लोग हैं उनका जो निर्णय होगा उसका भी आत्मसमर्थ, यानी उसका भी समर्थन यहाँ के रहने वाले लोगों को करना चाहिए। मान लीजिए आपने कोई शासक को चुना, ए नाम का कोई राजा बना, यानी कोई प्रधानमंत्री हमारे देश का बना, और ये कोई निर्णय लेते हैं ए नाम वाले।
तो इसके निर्णय को संपूर्ण देश के लोगों को मानना होगा, यही बात ये कह रहा है। उसके बाद देखिए संवैधानिक शासन का समर्थन, यानी एक ऐसा शासन तंत्र होना चाहिए जिसमें संविधान हो, नियम हो, कानून हो, उस तरह के शासन व्यवस्था का समर्थन कौन करता है? उदारवादी दृष्टिकोण। इसके बाद देखिए इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि ये विश्व शांति में विश्वास करता है। यह यानी ये लड़ाई झगड़े में विश्वास नहीं करके ये चाहता है कि विश्व में शांति बनी रहे, इस बात पर ज़्यादा जोर देता है। तो देखिए यही इसकी दस विशेषताएं हैं जो महत्वपूर्ण हैं, उसको हमने डिस्कस किया। तो देखिए हमने शुरू में क्या किया, इसके विकास को देख लिए, इसकी महत्वपूर्ण चीज़ों को देखे, कंसेप्ट को देखे, इसके परिभाषा को देखे, अब विशेषता को देख लिए। अब इसकी अंतिम चीज़ है आलोचना, यानी इसकी आलोचना किन किन बातों पर होती है, यानी कि इसका क्रिटिसिज्म किन बातों पर होता है। जब आप आंसर लिखिएगा तो इसकी आलोचना जरूर कीजिएगा। तो देखिए आलोचना कौन-कौन बातों पर होती है तो उसको देखेंगे, पहले इस चीज़ को समझिए पहले आप। यद्यपि उदारवादी एक महत्वपूर्ण विचारधारा है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता व लोक कल्याण के आदर्श के बीच संतुलन कायम करती है। अपने समसामयिक रूप में यह स्वतंत्रता, समानता, लोकतांत्रिक शासन का समर्थन, लोक कल्याणकारी राज्य तथा धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण में विश्वास व्यक्त करता है। लेकिन फिर भी उदारवादी दर्शन की काफ़ी आलोचना होती है। यानी देखिए उदारवादी दृष्टिकोण जो है ये लोकतंत्र के मूल्यों को अपनाता है। देखिए अभी जो आधुनिक दौर में भी लोकतंत्र के मूल्यों को ही सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। संपूर्ण विश्व इस बात को मानता है कि जहाँ पे लोकतंत्र वाली व्यवस्था चल रही है वो देश सबसे अच्छी है, उसकी वहाँ की व्यवस्था अच्छी है, उससे अच्छा माना जाता है। जैसे भारत की व्यवस्था सबसे अच्छी है। देखिए कुछ ऐसे भी देश हैं जहाँ पे लोकतंत्र की व्यवस्था नहीं चलती है, वहाँ राजतंत्र चलता है, उस पर देखिएगा उसका तानाशाही शासन तंत्र चलता है, वो जो बोलता है वही वहाँ की जनता को करना पड़ता है। तो ऐसी जो व्यवस्था होती है ना वो बहुत अच्छी नहीं मानी जाती है। क्यों नहीं मानी जाती है? वहाँ पे जनता अपने हित से यानी अपने मन से कुछ नहीं कर पाती है। लेकिन भारत में ऐसा है क्या? ऐसा तो नहीं है। भारत में जो चाहे वैसे अपने मन से कीजिए। तो ये लोकतंत्र की विशेषता है, ठीक है। तो ये विचारधारा को मानने वाले जो थे उदारवादी लोग थे, फिर भी इनकी आलोचना होती है। किन किन पॉइंट पे होती है तो उस अब पॉइंट को देख लीजिए। इसमें हमने दो पॉइंट को रखा है, ज़्यादा पॉइंट नहीं रखे हैं चूँकि आपको याद रहे या ना रहे, इसलिए भी दो पॉइंट आप ज़रूर याद करके जाइएगा ताकि आपका उत्तर सही तरीके से हो सके और लिख सकें आप। अनुदार, अनुदारवादियों, अनुदारवादी वो होते हैं ना जो उदारवादी को नहीं मानते हैं, ठीक है। का प्रमुख आरोप यह है कि udarvad समाज व राज्य को कृत्रिम मानता है, यानी कि व्यक्ति के द्वारा निर्मित बोलता है वो। ये बोलते हैं कि अनुदारवादी बोलते हैं कि देखिए उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग बोलते हैं कि समाज और राज्य का जो निर्माण हुआ वो कृत्रिम रूप से, रूप से हुआ है, ठीक है। और उदारवादियों की दृष्टि में संविदा द्वारा राज्य के निर्माण की बात स्वीकार करना और प्राकृतिक अधिकारों का को धारण रुकिए की अधिकारों में विश्वास करना गलत है, यानी कि प्राकृतिक अधिकारों की धारणा में विश्वास करना गलत है। उसके बाद देखिए, अनुदारवादियों का कहना है कि राज्य व्यक्ति के सामाजिक प्रवृत्तियों की विकसित रूप है, कृत्रिम नहीं। यानी देखिए, राज्य को कौन, ये जो उदारवादी दृष्टिकोण वाले लोग हैं वो कृत्रिम संस्था मानते हैं, लेकिन वहीं जो इसके विरोधी हैं वो बोलते हैं कि देखिए राज्य जो है वो कृत्रिम संस्था नहीं है, ये विकसित रूप है, यानी समाज का एक विकसित रूप है। जैसे समाज का विकास होता है ना धीरे धीरे, उसी तरह राज्य का भी विकास धीरे धीरे हुआ है, ये कृत्रिम रूप से नहीं बना हुआ है। कृत्रिम का मतलब होता है बच्चों जिसको व्यक्ति के द्वारा यानी लोग के द्वारा बना दिया जाता है, और प्राकृत आप जानते होंगे जिसको स्वयं वह बना हुआ है, उसको कोई बनाया नहीं है, वो प्राकृतिक रूप से नेचुरल रूप से बना हुआ है। तो ये दो चीज़ें होती है, इन्हीं चीज़ों के आधार पर इसका ये किया जाता है, ठीक है, इसकी आलोचना की जाती है। उसके बाद देखिए एडम वर्क का मानना है, एडमंड वर्क का उदारवाद पर प्रमुख आरोप यह वे लगाते हैं कि यह इतिहास और परंपरा का विरोधी है, जो कि हमने विशेषता में बताया कि ये इतिहास और परंपरा को नहीं मानता है। और एडम वर्क बोलते हैं कि किसी भी समाज और विचार के लिए, विचारक के लिए परंपरा व इतिहास को अचानक से ख़त्म कर देना यानी उससे नाता तोड़ लेना कहाँ तक उचित है, ये तो उचित नहीं है। सही भी है कि आप मान लीजिए इतिहास को नहीं मानते हैं तो जो चीज़ें पहले हुई वो चीज़ें तो समाप्त हो जाएंगी एकाएक, और एकाएक कोई भी चीज़ समाप्त होता है क्या, उसके लिए संघर्ष करना होता है। इसीलिए ये बोलते हैं कि कोई भी चीज़ को समा यानी इतिहास की चीज़ों को या परंपरा में जो चली आ रही बातें हैं उसको एकाएक आप समाप्त नहीं कर सकते, उसको आपको स्वीकार करना होगा और धीरे-धीरे वो समाप्त खुद ब खुद हो जाएगा। तो ये बातें मानना चाहिए, एडम बर्क यही बोलते हैं, इसी आधार पर इसकी आलोचना करते हैं। लेकिन उदारवादी इस बात को नहीं मानते। उदारवादी बोलते हैं कि देखिए इतिहास और परंपरा में जो चीज़ें हैं उसे हम नहीं मानते हैं, वो सही नहीं है, यही बात बोलता है ये कौन, तो उदारवादी। तो देखिए आज के वीडियो के माध्यम से हमने प्रयास किया है कि एक शॉर्ट फॉर्म में यानी कि कम समय में आपको सारी चीज़ें बता दी जाए उन चीज़ों के बारे में जिनसे आपके प्रश्न भी बने और आप अच्छा भी कर पाएँ। तो political science का ये यूनिट टू का पहला यूनिट था, यानी सब यूनिट था, यानी यूनिट टू का पहला टॉपिक था। अगले टॉपिक में फिर अगली वीडियो के माध्यम से हम लोग अगले टॉपिक को देखेंगे। और फिर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो भी बच्चे नए हैं वो हमारे प्लेलिस्ट को देख सकते हैं, उसमें अन्य भी चीज़ें पढ़ाई जा रही है, जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है। उसके बाद देखिएगा एम आई एल हिंदी है, मेजर हिंदी है। उसके अलावे आप देखेंगे स्वच्छ भारत है, कम्युनिकेशन इन एवरीडे लाइफ है। ये तमाम टॉपिक्स के क्लास आपके हमारे ही चैनल पे चल रहा है, उसको आप देख सकते हैं और उसकी तैयारी भी आप निःशुल्क तरीके से कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।